यह लेबनन सीरिया का बॉर्डर है और सामने इजरैल के टावर है टावर पर छोटे रैडार भी लगे हैं, कम्निकेशन सिस्टम भी लगे हैं और सर्विलान्स कैमरे भी लगे हैं तभी जाड़ियों में से निकलती है एक स्नाइपर की राइफर और फिर देखिए क्या होता है पहले रडार पर गोली फायर होती है फिर कम्निकेशन सिस्टम थोड़ा जाता है फिर सर्विलान्स कैमरे पर गोली पड़ती है ये सब कुछ इस्रेल लेपनन बॉर्डर पर हो रहा है इस्रेल डेफेंस का पूरा निगरानी स्ट्रक्चर हेजबुल्ला ने उखाड़ना शुरू कर दिया है लेकिन इसके बाद जो होता है वो नितन याहू को डरा देगा ये हनीता बॉर्डर पॉइंट है यहाँ एक मिसाइल निकलती है और सीधे बॉर्डर पर खड़े इस्रेल के मरकावा टैंक को फोड़ देती है एक पर देखिए हमला कैसे होता है दूआ छटता है तो इस्रेल के बाद की टैंक भागने लगते हैं दूसरा वीडियो दुहैरा बॉर्डर पॉइंट से आया है यहाँ भी इस्रेल का मरकावा टैंक घूम रहा था और फिर होता है एक बड़ा हमला हेजबुल्ला एंटी टैंक मिसाइल फायर करता है मिसाइल टैंक की तरफ बहुत तेजी से बढ़ती है और इस्रेल के मरकावा में बहुत बड़ा धमाका होता है लेबनन बॉर्डर पर इस्रेल के टैंक पर हमलों का वीडियो बहुत डराने वाला है इस्रेली टैंक के ऐसी तबाह होने की तस्वीरें जब इरान पहुँची तो वहां की विदेश मंत्रे ने बहुत खतरनाक बयान दे दिया अगले कुछ घंटों में इस्रेल पर बड़ा हमला हो सकता है घ्जबॉल्ला की तरफ इशारा करते हुए इरान ने कहा है कि अगर इरान और लेबनन ने इस्रेल को जवाब नहीं दिया तो इस्रेल की सेनत तहरान और बेरूत पर कल हमला कर देगी इस्रेल की ताकत का पूरा अंदाजा लगा लिया है इस्रेल और लिबनान बॉडर पे बहुत कुछ ऐसा हो रहा है जो युद को गाजा बॉडर से निकाल कर इस्रेल और लिबनान के बॉडर तक ले जाए और हिजबॉल्ला से एक नया फ्रंट खोल दे गाजा में पहले से ही खूब बंबारी और गोली बारी की जा रही है लेकिन हिजबॉल्ला के आने से एक नया फ्रंट खुल जाएगा और दो फ्रंटों पे इस्रेल पूरी लड़ाई लड़ेगा इस्रेल पर हमले का खत्रा इसलिए बढ़ गया है क्योंकि एरान के सुप्रीम लीडर आयतुला अली खामनेई ने अमेरिका तक को चेतावनी जारी कर दी है अली खामनेई ने कहा है कि अगर घाजा में इस्रेल के जल्म खत्म नहीं होए तो दुनिया की कोई ताकत मुसल्मानों को रोक नहीं पाएगी हमास के हमले के बाद इरान ने इस वक्त अपने मिलीशिया गोटों और मित्र देशों को एक्टिव कर दिया है सुदी अरब, जॉर्डन और मिस्र से भी इस्रेल को कड़वे शब्द ही मिले है सितंबर महीने में ही यमन ने अपनी मिलेटरी परेड निकाली थी और इस परेड में ऐसी ऐसी मिसाइल और ड्रोन दिखाए जो इस इलाके में अमेरिका और उसके दोस्तों को परिशान कर सकते है यमन वो देश है जिसने पिछले आठ वर्षों तक साओधी अरब और उसके 15 साथ की देशों से यो धलड़ा जिस युद में उसके खिलाफ अमेरिका भी रहा ब्रिटन भी रहा और इस्रेल ने भी यमन के खिलाफ मदद की अब वही यमन अमेरिका और इस्रेल दोनों को ललकार रहा है युद की ऐसी ललकार ऐसा गुसा आप इस इलाके को पश्यम एशिया कहकर बुलाईए इसे खाड़ी कहिए या फिर मेडलीस नाम कितने भी हो लेकिन इस वक्ती ओकरेन के बाद दुनिया का सबसे खदरनाक इलाका कोई है तो वो यही जमीन है पिछले चार दश्कों से ये इलाका युद देख रहा है यमन के इस मिसाइल का नाम है तूफान जो एक हजार किलोमीटर की रेंज दख मार कर सकती है इस मिसाइल से यमन ने सौदी अरब को कई बार डराया है इसरेल को भी लगता है कि यमन को ऐसे और हत्यार मिल सकते है और फिर वो उसके लिए खत्रा बन जाएंगे इरान भी यही डर पैलाना चाहता है जाहिर है कि इसरेल के लिए ये ये नया फ्रंट साबित हो रहा है अफगाजा के तमाकूने हिजबला के साथ एरान को युद मे कूदने के लिए तयार कर दिया है इसलिए इसरेल और अमेरिका के खिला पसका युद किसी भी वक्त शुरू हो सकता है अमरिकाई हा हमन तोर के गुफते हम प्याम हाई रो मीदन नखित का अमरिकाई हाई पासुकताई हम इसलिए लिए जान, वा प्युफते है एसाथ अक्टूबर को हमास ने इसरैल पर एक साथ पाच हजार रॉकेट डागे जिसकी वज़ासे इसरैल क्या आरण डोम भी पूरी तरह से नाकाम हो गया सवाल यह है कि अगर इरान इसरैल पर हमला करता है तो फिर क्या होगा ऐसे हालात में अमेरिका क्या करेगा? क्योंकि इरान के आसपास अमेरिका के इतने मिलिटरी अड़े हैं जहां से इरान के खिलाफ हमले लॉंच किये जा सकते हैं इसलिए कोई शक नहीं कि घाजा में युद्ध के साथ-साथ अब इसराइल से पहले उसने अमेरिका के फौजी अड़ों को अपने टार्गिट पर ले लिया है इरान के आसपास अमेरिकी सेना के कई मिलिटरी बेस हैं और इनमें कुल 40,000 से जादा अमेरिकी सैनिक तैनाथ हैं इसमें कोवैट में 10 सैनिक अड़ों हैं और यहां अमेरिका के 13,000 से जादा सैनिक हैं बैरीन में अमेरिका ने 12 अड़ों बनाए हैं और यहां उसके 3700 से जादा फौजी तैनाथ हैं सौदी अरब में अमेरिका के 10 मिलिटरी बेस हैं, यहां 3,000 अमेरिकी सैनिक तैनात हैं, ओमान में अमेरिका के 6 अड़े हैं, यहां उसके 600 सैनिक तैनात हैं, सैयोक्त अरब अमिरात में अमेरिका के 3 अड़े हैं और यहां उसके 5,000 सैनिक तैनात हैं, कतर में अमेरिका का सबसे बड़ा मिलिटरी बेस है और यहां 13,000 अमेरकी सैनिक रखे गए हैं। यह वो देश हैं जहां से इरान बहुत ज्यादा करीब है। और लेबनन बॉर्डर पर युद्ध होता है और इसमें इरान भी शामिल हो जाता है। तो समझ लीजे इन सभी अड़ों से इरान पर हमले लॉंच किये जाएंगे या फिर इरान इनको अपने मिसाइल अटैक से मिट्टी में मिला देगा। इरान पहले ही अमेरिका को अपने आस पास बरबाश्ट नहीं कर पा रहा। और अब घाजा इसरेल के बीच युद्ध ने युद्ध का एक नया बहाना दे दिया है।